हलो इस्टूडेंट इस इस अनुपम गंभीर यू आर वाचिंग अनुपम इंग्लिश क्लासिस इस्टूडेंट आज के इस वीडियो लेक्टर में क्लास 11 इंग्लिश हॉन्बिल बुक से चैप्टर 8 सिल्क रोट जिसके राइटर निक मिडल्टर है इसके हम समरी कवर करेंग तो उन्होंने अपने गाएट सेटन को हाईर किया जो की ड्राइवर भी था उन्होंने अपनी एत्रा रावो से स्टार्ट करी निकलने से जड़र पहले लामो जिसका रिलेशन नहीं बताया गया है इसस्टूरी में ने आफर को की पिस्किन का एक कोट ऐसा फेरवल गिफ्ट के रूप में दिया डैनियल जो उसका फ्रेंड था अमारे ओथर का डार्चन तक उनके साथ गया और वापस लासो चला गया जैसे ही च्वर्णी श्टार्ट हुई तो सेतन जो कि उनका गाइट था उन्होंने बताए कि हम शॉट कट रूट यानि कि सिल्क रूट से जाएंगे जो कि डारेक्ट हमें माउंट के लाज तक पहुंचाएगा ये शॉट कर रास्ता ही सिल्क रूट है जिस पर चैप्टर का नाम पढ़ा सिल्क रूट वो रास्ता है जो कि एशिया से यूरोब को connect करता है सेकंड सेंचुरी में चाइना इस रास्ते से सिल्क को export करती थी इसलिए इस रूट का नाम सिल्क रूट या सिल्क रोड पड़ा इस रास्ते में उन्होंने बड़े-बड़े माउंटेन को क्रोज करना था रास्ते में इस तो नहीं हुई तो हम जल्दी पहुँच जाएंगे और रास्ते में उन्हें गैजल्स, हर्ड ओफ, वाइड आशेज और शेपर्ड टेंडिंग के फ्लोग मिले फाइनले वो एक ऐसी जगह पर पहुँचे जहां नॉमैट्स अपने टेंड के साथ रहते थे और टेंड के बाहर टिबटन मैसिफ यानि कि जो हुईग डॉग बड़े-बड़े डॉग होते हैं उन्हें टिबटन मैसिफ का जाता है तो नॉमैट की रखवाली कर रहे थे और वे ओधर की गारी के पीछे भी भागे थे जैसे ही उनकी गारी 10 के पास पहुचे थे जैसे ही वे एक वैली के पास पहुचे तो उन्होंने देखा कि पीक से बर्फ और पानी आकर रोड को या रास्ते को ब्लॉकेज कर रखा है तो रास्ते में बहुत से मोलें भी थी पत्थर थे जिससे उन्हें काफी दिक्कत का सामना करना पड़ा इसलिए गारी की स्पीड भी उन्होंने काफी कम कर ली थी जैसे ही वे 5,210 मीटर की हाइट पर सी लेवल से पहुचे थे तो उन्होंने काफी दिक्कत हुई थी और उन्होंने नोज बन करके मुझ के थू सांस भी ली थी फाइनली ऐसे जगा वे पहुच गए जहां पर रास्ता पूरी तरह बर्व से धका हुआ था तो सेतन ने स्वाइल एकठी करके रोड पर फैला दी जिससे कि उनकी गारी के जो पहिये थे वो स्लिप ना करें और टायर को ग्रिप मिल जाए अब वे 5,515 मीटर की हाइट पर पह तो जैसे ही सेतन का टैंक का धकन सेतन ने टैंक का धकन खोला तो ऑथर को एक डेंजर सी आवास सुनाई थी अब दोपैर के टू बज रहे थे और वे लंच के लिए रुखे जिसमें उन्होंने नूडल्स खाए अब ऑथर के सिर में भी सिर्दर भी पहले से थोड़ा ठीक और वे और नाम की जगह पर पहुंचे और इसके बाद वे एक हाइट पर पहुंचे जो की लासा से कश्मीर का था स्टुडेंट यह जो लासा है वो कैपिटल ऑफ तिबत है अब ऑथर के फ्रेंड डैनियल वहां से वापस ट्रक से लासा चले गए क्योंकि वे कोरा करने नह करता हूं ओथर को यह जगह बिल्कुल अच्छी नहीं लगी क्योंकि वहां से और वे वहां से आगे निकल जाते हैं अब वे डार्चन नाम की जगह पर रात सारे दस बज़े पहुंच जाते हैं और एक गेस्ट हाउस में रुकते हैं तथा कोल्ड की हाइट और की वज़े स में ले गए जहां एक डिबटन डॉक्टर ने उन्हें ब्राउन एनवलोप में पास दिन की मैडिसिन दी अब पूरे दिन ब्रेक फांस लंज दीनर के बार वे दवा लेने पर काफित गुट फिल कर रहे थे और अब रात को भी ऑथर अच्छे से सोय थे अब डार्चन में ह सेतन उन्हें छोड़कर वापस चला गया अपने अधर टुरिस्ट को लेने और डार्चन में ओधर को विजीटर नहीं दिख रहे थे क्योंकि वे अरली सीजन में ही यात्रा पर आ गये थे अब ओधर को एक कैफे में चाय पीते वक्त नौर्बू नाम के परसन से मुलाकात ह सामान लातने के लिए और नौर्बू ने कहा कि मेरी तमी तो निकली हुई है और मैं तो ऐसे ही लेट लेट कर को नहीं कर पाऊंगा लेकिन यह तो नौर्बू ने एस जोप बूला था वास्तम में तो दोनों ने मिलकर को रहा कम्प्लीट किया साथ श्टूए नहीं चैप् यह तो यह प्लीज लाइक इस वीडियो शेयर दिस वीडियो और अल्सो कमेंट अंग इस वीडियो और सब्सक्राइब मैं चैनल पर मोर वीडियो थैंक इस वीडियो लेक्षर में तब तक के लिए बाए